नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करते हैं सिद्धिविनायक एग्रो सीहोर पर बना पाँच वाला तोता पुलाव, जो कि कुछ अलग मॉडल में तैयार किया गया है। पुराने वाले मॉडल के तोता पुलाव की थोड़ा सा उसकी कम लाख आ रहा था तो हमने थोड़ा सा कुछ अलग मॉडल तैयार किया गया है। आप देख सकते हैं ये पाँच वाला तोता पुलाव है, फुल हेवी मॉडल में। इसमें जो होल दिए गए हैं झूला पट्टी के, वो चार होल दिए गए हैं, जो कि आप जिसमें सेट करना चाहो कर सकते हैं। और नीचे भी इसमें दो होल दिए गए हैं, जो कि आपकी सुविधा के अनुसार सेट कर सकते हो। इसमें जो बीच में पाठा दिया गया है आगे नक्के से लेकर पीछे नक्के तक, ताकि जो कि क्या है दोनों में अच्छी मजबूती बनी रहे, बिल्डिंग वगैरह ना उखड़े। और इसकी झूला पट्टी भी फुल हैवी है, सोलह एम एम में आगे और पीछे की। इसके बीच में एक साफ्ट दी गई है, जिससे कि आपकी झूला पट्टी आगे पीछे चलते समय ना हो। और इसमें हमने हर नट बोल्ट में वाइसर लगाए हैं, ताकि क्या है नट बोल्ट वगैरह ढीले ना हो और बार बार खुले ना। और इसको हमने तीन बक्से गार्डर में तैयार किया है, जिससे कि आपके चलते समय बढ़िया बैलेंसिंग बने रहे। और इसकी जो एंगल है बहुत ही हैवी एंगल है पैसा टाट की, ताकि चलते समय आपकी बैंड वगैरह ना हो। इसकी हम बात करते हैं कि इसमें अलग आइटम क्या है। इसमें जो चांद लगा हुआ है वो हमने धार करवाई है अगल बगल से, ताकि जो कि खेत में चले तो अपने जो भी मिट्टी के ढीमड़े वगैरह आए तो वो इससे टकरा कर फूट जाए। और इसमें जो टाइल्स है बहुत ही फुल हैवी मॉडल में टाइल्स है। और इसके सब्बल जो है कि आगे भी नोक है और पीछे भी नोक है। आपका ये सब्बल घिसा जाए तो आप पीछे का आगे लगा सकते हैं। और इसकी पास की बात करते हैं तो पहले वाले मॉडल में हम कमानी की पास लगाते थे, इसमें जो कि हमने बोरोन स्टील की पास लगाई है। कमानी की जल्दी घिसा जाती है, ये बोरोन स्टील की लगभग आप उससे दो गुनी चलती है। और ऊपर वाली प्लेट की बात करते हैं तो इसकी प्लेट का अलग ही साइज़ है थोड़ा सा, ताकि क्या है कि खेत में चले तो जो ढीमड़े वगैरह जो आते हैं वो उससे घूमकर पलटी अच्छी होती है इससे।
ये भी बोरोन स्टील की प्लेट में है और इसको बिल्कुल फुल हेवी मॉडल में डिज़ाइन किया गया है। आप इस तोता प्लाव को टू इन वन भी बना सकते हैं। दो बोल्ट खोलकर आप cultivator की पाँच पास लगा सकते हैं, जिससे कि आप पत्थर चला सकें। और ये हमारा नंबर है, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं रेट के बारे में। और इसमें यह पीछे जो बोल्ट दिया गया है वो सब्बल पलटी करने के लिए दिया गया है, ताकि आगे का सब्बल का मुँह घिसा जाए तो आप पीछे वाला आगे कर सकते हैं। उसकी जो टाइंस है बहुत ही फुल हेवी टाइंस है, बत्तीस एम एम सवा इंची मोटी टाइंस है, जो कि बेंड ना हो। और इसकी हाइट की बात करते हैं, जो कि हाइट जो है इसकी डेढ़ से दो फीट हाइट है, जो कि आपके खेत में जब चलेगा तो लगभग डेढ़ से दो फीट की कटाई कर सकता है। बाकी ये ट्रैक्टर के ऊपर डिपेंड कर सकता है कि ट्रैक्टर आप कितना खींच सकता है। धन्यवाद।